हे एवरीवन, आज मैं आपको बताने वाली हूँ फाइबर और प्रोटीन से भरपूर एक बहुत ही आसान और हेल्दी ब्रेकफास्ट recipe, जिसे हम बनाएंगे oats, besan और कुछ सब्जियां ऐड करके, जो खाने में बहुत टेस्टी लगती है। तो अगर आप हेल्थ कॉन्शियस हैं और हेल्दी हेल्दी खाना आपको पसंद है तो इस oats besan cheela की recipe को ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए देखते हैं इसे बनाते कैसे हैं। तो सबसे पहले एक बड़े से बोल में या किसी बर्तन में डालेंगे एक cup oats. आप इसमें oats के आटे का भी यूज़ कर सकते हैं। फिर डालेंगे आधा cup besan, चार टेबलस्पून दही और इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब थोड़ा-थोड़ा करके इसमें पानी डालेंगे और मिक्स करते जाएंगे ताकि इसमें लम्स या गुठलियाँ ना बने। एक साथ सारा पानी डाल देंगे तो besan अच्छे से मिक्स नहीं हो पाएगा। तो इसमें हमें करीब आधा cup पानी लगेगा बैटर बनाने के लिए। बैटर को हमें सेमी थिक ही रखना है ताकि चीले को हम अच्छे से शेप दे पाए। पर बैटर की थोड़ी पोरिंग कंसिस्टेंसी भी होनी चाहिए, कुछ इस तरह की, ना बहुत ज़्यादा गाढ़ी ना बहुत ज़्यादा पतली, इसलिए आधा cup से ज़्यादा पानी बिल्कुल ना डालें इसमें। अब इसमें डालेंगे आधा cup बारीक कटा हुआ प्याज, आधा cup बारीक कटा हुआ टमाटर, एक चौथाई cup grated यानी कद्दूकश किया हुआ गाजर, एक चौथाई cup बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च, आधा टीस्पून कद्दूकश किया हुआ अदरक, दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च, दो से तीन टेबलस्पून बारीक कटे हुए धनिया के पत्ते, आधा टीस्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। इन्हें अच्छे से मिला लेंगे। आप इसमें जो भी सब्जियां आपके पास अवेलेबल हैं वो डालकर इसे बना सकते हैं या जो सब्जियां आपको पसंद है वो डालकर इसे बनाएं अपने तरीके से। cheela बनाने के लिए बैटर हमारा बिल्कुल रेडी है। इसे पाँच से दस मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए साइड रख लेते हैं। अब मीडियम टू हाई फ्लेम पर तवा या पैन को अच्छे से गर्म कर लेंगे। तवा गर्म हो गया है तो फ्लेम को लो पर कर लेते हैं और इसमें डालेंगे थोड़ा सा रिफाइंड तेल और तवा को ग्रीस कर लेंगे अच्छे से। तेल अच्छे से गर्म हो गया है तो अब तवा के बीच में डालेंगे बैटर और इसे इवनली फैला लेंगे कुछ इस तरह से। इसे हल्का सा गोल शेप दे देना है ताकि cheela जो है वो देखने में अच्छा लगे। cheela को हमें तीन मिनट के लिए पका लेना है। तीन मिनट हो गया है तो ऊपर से हल्का सा रिफाइंड तेल डाल लेंगे और इसे पलट लेंगे। दूसरी तरफ से भी हमें इसे तीन मिनट के लिए पका लेना है। तीन मिनट हो गया है, ये पक चुका है अच्छे से, तो इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। अब फिर से थोड़ा तेल डालेंगे और तवा को ग्रीस कर लेंगे। अब बैटर डालेंगे और अच्छे से इसे गोल आकार देते हुए स्प्रेड कर लेंगे। तीन मिनट लो फ्लेम पर ही पकने देंगे। फिर ऊपर से तेल डालकर इसे पलट लेंगे और दूसरी तरफ से भी तीन मिनट के लिए पका लेंगे। तीन मिनट हो गया है, ये अच्छे से दोनों तरफ से पक चुका है, तो इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं।
तो लीजिए, बनकर तैयार है हेल्दी और बहुत ही टेस्टी और बनाने में बिल्कुल सिंपल ओट्स बेसन चीला की recipe. Recipe अच्छी लगी हो तो मेरे इस तरीके से स्टेप बाय स्टेप फॉलो करते हुए इसे ज़रूर बनाकर खाएं। मेरे चैनल Food Upbeats पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करते जाएं और वीडियो अच्छी लगी हो और recipe आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक और कमेंट करना ना भूलें। Thank you, take care.